Hi guys, welcome to my channel Ethical Harsh. So guys, इस वीडियो में हम अपना triangular pattern आगे कंटिन्यू करेंगे। मतलब triangular pattern में हम बहुत सारे पैटर्न ऐसे कवर करेंगे जो मतलब ऊपर ऊपर से ऐसे नहीं कि सारे उठा के कवर करेंगे। तो इसमें हम कौन सा पैटर्न करेंगे, तो गाइस इसमें स्टार पैटर्न करेंगे। तो कई कईयों को होता है कि यार स्टार पैटर्न भी बनाना नहीं आता, तो हम इसमें इस टाइप का कोई पैटर्न करेंगे। आ, अगर एन की वैल्यू फोर है तो मतलब मान लो यूज़र ने फोर डाली तो हमारा इस टाइप का पैटर्न होगा, फाइव डालेगा तो वो पैटर्न ऐसे बन जाएगा। तो ठीक है, फ़िलहाल हम फोर लेके चल रहे हैं। तो गाइज़ अपनी वही तीन चीज़ों पे आ जाते हैं कि जो हमें तीन चीज़ें इसमें से निकालनी है और उसके बेस पे हमें पैटर्न बनाना है। तो वो पहली चीज़ क्या है, सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि एन की वैल्यू फोर है तो रोज़ कितने प्रिंट हो रही है। तो कोई भी पैटर्न हम देखेंगे ना, सबसे पहले हमें यही देखना है कि भाई कितनी रोज़ प्रिंट हो रही है। सबसे पहली चीज़ में हमें यही देखना है कितनी रोज़ प्रिंट हो रही है। तो एन की वैल्यू फोर है तो देखेंगे one two three and four, तो आ, कितनी चार रोज़ प्रिंट हो रही है और चार कितनी मतलब एन। अगर हम पाँच डालेंगे तो पाँच रोज़ प्रिंट हो रही थी, तो छः डालेंगे छः रोज़ प्रिंट हो रही है। तो तो हम मतलब एन जितना डाल रहे हैं उतनी रोज़ प्रिंट हो रही है। तो एन हम फर्स्ट में लिखेंगे कि भाई रोज़ कितनी प्रिंट हो रही है, एन। अब बताते हैं कॉलम, सेकंड पे कॉलम कितने प्रिंट हो रहे हैं। तो यहाँ देखेंगे फर्स्ट रो में एक कॉलम है, सेकंड रो में दो कॉलम है, थर्ड रो में तीन कॉलम है और फोर्थ रो में फोर्थ कॉलम है, मतलब चार कॉलम है। तो कॉलम तो रो के हिसाब से चल रहे हैं भाई, अगर थर्ड रो है तो तीन कॉलम आ रहे हैं, मतलब अगर फोर्थ रो है तो चार कॉलम आ रहे हैं। तो मतलब कि अगर मैं कहूँ कि जो सेकंड पे क्या है कि भाई ये रो के अकॉर्डिंग प्रिंट हो रहा है, तो रो को मान लो मैं यहाँ पे रो है तो रो को मैंने कहा भाई जितनी जो जोन सी रो है उतने कॉलम प्रिंट हो रहे हैं, ठीक है। अब प्रिंट क्या हो रहा है ये हमें देखना है कि प्रिंट क्या हो रहा है। प्रिंट तो भाई स्टार प्रिंट हो रहा है, ये हमें पता है कि प्रिंट क्या हो रहा है, स्टार प्रिंट हो रहा है। तो ठीक है, इसको हमें क्या करना है, कोड में उतारना है। और तीन बातें याद रखनी है, एन, रो और स्टार। तो इसको एक बार रब कर देते हैं और अपना कोड स्टार्ट करते हैं जल्दी से। तो यहाँ पे आ गए। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, सबसे पहले यूज़र से इनपुट लेनी है कि भाई इनपुट लेके उसको इंटीजर में कन्वर्ट करना है। तो हमने इनपुट ले ली, उसको इंटीजर में कन्वर्ट कर दिया। अब हमने एक वेरिएबल लिया रो इक्वल्स टू वन, वन से स्टार्ट कर रहे हैं। आप ज़ीरो से भी स्टार्ट कर सकते हो, दस से भी, आपकी मर्ज़ी, अपने तो उसको नाम देना है कि भाई ये फर्स्ट से स्टार्ट होगी, इसको मैं सेकंड बोलूँगा, इसको थर्ड बोलूँगा, इसको फोर्थ बोलूँगा, तो मैं फर्स्ट से स्टार्ट कर रहा हूँ। अब कब तक चलेगा, वाइल Row is less than equals to N. ये कब तक चलेगा? जब एन अगर फोर है तो फोर तक चलेगा, मतलब चार रोज़ है ना तो इतना ही चलेगा। अगर एन फाइव है तो पाँच तक चलेगा। तो ये वाइल लूप ये तब तक चलेगा रो वाला, जब जितनी रोज़ होंगी एन तक। तब तक क्या हो, तब तक अब हमने एक लूप तो ये चला दिया, ये हो ये हो ये हो। इसके बाद हमें यहाँ पे भी तो जाना है। ये थोड़ी कि सिर्फ ये वाला स्टार प्रिंट किया, ये वाला प्रिंट किया, ये वाला प्रिंट किया, ये वाला ख़त्म। अरे ये वाले भी तो करने हैं। तो इसके लिए हमें कॉलम के लिए एक और वेरिएबल लेना पड़ेगा और उसका लूप चलाना पड़ेगा। तो मैं उसका कॉल नाम दे देता हूँ कॉलम का, और उसको भी मैं वन से असाइन कर देता हूँ। अब जो कॉलम वाला है उसको हमें कहाँ तक चलाना है? उसको हमें चलाना है रो तक, कि जितनी रो है उतने भाई कॉलम प्रिंट होंगे। मतलब कि अगर पहली रो है तो एक कॉलम प्रिंट करो, दूसरी रो है तो दो कॉलम। अब बात है कि यहाँ पे भी आ गए, लेकिन अब प्रिंट क्या करना है? तो प्रिंट हमें पता है कि हमें प्रिंट करना है स्टार, ये तो एक्स है, ये प्रिंट करा करना है हमें। और उसके बाद हम एक एंड फंक्शन तो लगाते ही हैं, हमें पता है क्यों, क्योंकि हम तो भाई पुरानी पीछे मतलब पीछे से वीडियोस देखते हैं। अरे हमें पता है कि भाई एंड क्यों लगाया हमने। तो जिन्होंने पीछे से वीडियोस नहीं देखी इससे पहले वाली, तो वो ज़रूर आपको देखनी पड़ेगी, ताकि आपको थोड़ा और अच्छे से समझ आए समझ आए कि पैटर्न चल कैसे करा कैसे रहूँ मैं। और यहाँ पे हमने क्या करना है, column equals to column plus one. अरे कॉलम को वन पे थोड़ी अटका देना है, कॉलम को टू पे लेके जाना है, थ्री पे लेके जाना है, फोर पे लेके जाना है, आगे बढ़ते जाना है ना कॉलम को, तो एक ही पे थोड़ी अटका देना है। और यहाँ पे हम अपना वही प्रिंट फंक्शन लिखेंगे कि जो हमें लाइन चेंज करने के लिए होता है, और हमें row equals to row plus one, row को भी तो आगे लेके जाना है, सिर्फ वन पे थोड़ी रोक देना है। अब अगर ओ हो row equals to one, oh sorry यहाँ पे कोमा नहीं था। तो गाइस ये छोटी छोटी चीज़ें तो बहुत ध्यान रखनी पड़ती हैं। तो अब यहाँ पे मतलब मान लो मैं डालता हूँ फोर और पैटर्न देखते हैं तो बिल्कुल हम जैसा चाह रहे थे वही पैटर्न मिला। और मैं यहाँ पे अगर टेन भी डालूँगा तो आप देखोगे कि उस हिसाब से मिल रहा है। तो मान लो मैं इसको एक बार ड्राई रन करता हूँ फटाफट तीन के लिए, एन मेरे पास तीन है, चलो चार के लिए कर लेते हैं, ठीक है, जल्दी जल्दी से। रो वन, रो की वैल्यू क्या है, मतलब मान लो रो की वैल्यू है मेरी वन और कॉलम नाम का वेरिएबल है उसकी वैल्यू है वन। तो अब ये कब तक चलेगा, row is less than equals to N, मतलब रो कब तक चलेगी, चार तक, क्योंकि less than equals to N है। तो इस चीज़ को आपको खुद को समझना पड़ेगा कि जब तक चार से छोटा रहेगा, मतलब वन टू थ्री फोर तब तक ये चलेगा, फाइव पे नहीं चलेगा। तो ठीक है, चलेगा क्या, ये चीज़ चलेगी भाई पूरी की पूरी जब तक रो फोर तक नहीं पहुंचती। तो अभी रो क्या है वन, कॉलम क्या हुआ, वन। जैसे ही इसके वन में आए कॉलम वन हो गया। अब कॉलम कब तक चलेगा, while column is less than equals to row, कि भाई जो कॉलम है ना वो कम रहनी चाहिए या इक्वल रहनी चाहिए रो के बराबर। तो कॉलम वन है, रो वन है, दोनों बराबर है, तो मतलब ये वाली चीज़ चलेगी। तो ये वाली चीज़ क्या कहते हैं, प्रिंट कर दो स्टार। तो पहली रो थी, कॉलम पहला था, प्रिंट कर दिया स्टार, ठीक है। उसके बाद आया column equals to column plus one. अब कॉलम को हमने आगे बढ़ाना है ना, कॉलम प्लस वन मतलब वन प्लस वन कॉलम हो गया टू। तो जैसे कॉलम टू हुआ, फिर वाइल पे आया कि क्या column two is less than equals to row है, तो टू ना लेस है ना इक्वल है रो के। तो जैसे ही उसको पता चला ये सिचुएशन फॉल्स है, वो यहाँ से निकला, प्रिंट के पास आया, प्रिंट फंक्शन को बोला भाई तू अपना काम कर। प्रिंट फंक्शन ने कहा ले भाई मैं लाइन चेंज कर देता हूँ। तो लाइन जैसे ही चेंज हुई और row equals to row plus one, तो रो ने क्या बोला कि रो प्लस वन हो गया, वन प्लस वन रो हो गया आप टू, तो रो टू हो गया। फिर यहाँ पे आया, मतलब ये अब सेकंड रो शुरू, सेकंड रो पे आया, फिर इसने चेक किया कि टू फोर से छोटा है, छोटा है, और छोटा है तो फिर कॉलम को वन कर दो, कॉलम फिर से वन हो गया, कॉलम वन हुआ, while column is less than equals to row तब तक चलेगा, मतलब कॉलम कब तक चलेगा, रो तक, मतलब वन और टू दो बार चलेगा, क्योंकि रो तक चलेगा ना, रो टू है। तो जैसे ही कॉलम दो बार चलेगा तो पहली बार में क्या होगा, स्टार प्रिंट कर दो, ठीक है, ठीक है, पहली बार में स्टार प्रिंट हो गया। कॉलम को एक और इंक्रीमेंट कर दो, कॉलम इंक्रीमेंट हो गया, कॉलम वन से टू हो गया, ठीक है। फिर वाइल पे आके चेक किया कि क्या टू लेस देन है रो के या इक्वल है, हाँ लेस देन तो नहीं है लेकिन इक्वल तो है, मतलब कि ये चलेगा, तो ये चलेगा, मतलब कि यहाँ पे एक और स्टार प्रिंट हो गया। फिर कॉलम हो गया थ्री, तो जैसे ही थ्री हुआ इसने मना कर दिया कि भाई थ्री तो छोटा है ही नहीं रो से इस लाइन ने, तो फिर हम इसको आगे कंटिन्यू नहीं करेंगे। फिर प्रिंट फंक्शन आया, उसने कहा ठीक है मैं न्यू लाइन कर रहा हूँ, और रो ने कहा कि मैं भी एक इंक्रीमेंट हो जाता हूँ, टू से थ्री पे हो जाता हूँ, तो तीसरी रो आई। तो ऐसे ही ये पूरा कंटिन्यू होके ये पूरा प्रिंट होगा। सो गाइज मैं आपको बोलूँगा कि अपनी साइड से एक बार ड्राई रन कर लो, आपको अच्छे से समझ आ जाएगा और आपके कॉन्सेप्ट भी क्लियर होते जाएंगे। तो आपके इसकी भी इंटरव्यू में आपको पैटर्न बनाने अच्छे से आ जाएंगे अगर आप ये ड्राई रन कर करके देखते हो। और गाइज इसमें एक और बात, मतलब मैं ये बता रहा हूँ कि अगर आपके सामने इंटरव्यूअर पूछता है कि भाई मुझे स्टार पैटर्न नहीं, मुझे तो हैश पैटर्न चाहिए, कि भाई मुझे तो ये चाहिए हैश पैटर्न बनाओ, कि हैश होना चाहिए तो प्रिंट की जगह, तो इतना तो आप अपने हिसाब से दिमाग लगा ही सकते हो कि हमें कहाँ पे चेंज करना पड़ेगा, हमें यहाँ पे चेंज करना पड़ेगा। यहाँ पे मान लो मैंने कर दिया एक बार हैश, और अब मैं इसको मान लो फोर के लिए रन कर रहा हूँ, तो आप देखोगे कि ये पैटर्न, तो मतलब प्रिंट क्या करना है ये तो आप अपने हिसाब से दिमाग लगा ही सकते हो ना कि हमें क्या प्रिंट करना है। मान लो उसने कहा कि कुछ ऐसा सा दो बार आप हैश डाल दोगे तो आपको पता है कि अगर आप टेन लिखोगे तो डबल डबल हैश वाला पैटर्न प्रिंट होगा। तो ये आपको खुद देखना है। तो मतलब कंफ्यूज करने के लिए वो बोल दे कि भाई नाइन नाइन प्रिंट करो, तो आपने फोर डाला तो नाइन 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 इस हिसाब से पैटर्न, तो ये आपको खुद सोचना है कि आपको प्रिंट क्या करना है। सो इसमें आप कंफ्यूज मत होना गाइस।
और गाइस अगर आपका कोई डाउट हो तो आप मेरे से कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो।
Thanks for watching my video. Please subscribe my channel for more videos and press bell icon button for new notifications.